तो ये पहला बच्चा है फिर माजी हमारे साथ ही ये फर्क क्यों कर रही है क्योंकि हम गरीब घर से आई हैं और काली हैं मेगा तुम अपना दिल छोटा मत करो देखना एक दिन माजी हम दोनों को अपना लेंगी ऐसे ही दिन बीतता है और अब पाचों बहु को तीन महीने हो जाते हैं मगर तीनों गोरी बहुएं सारा दिन अपने कमरे में बैटी बैटी फरमाईश करती है हरे ओ हमारी काली जिठानिया हमारा ब्रेक्वस्ट लेकर कमरे में आओ जाओ मीघा ये नाश्टा उन्हें दे आओ मेघा नाश्टा लेकर कमरे में आती है हाओ आओ नंबर टू टैमरींदा मेघा नाश्टा रख कर जाने लगती है तब ही तारा टॉंट मारते हुए भूलती है अबे ओ, काली का लूटी, बैंगन लूटी, कर एक दस बजे हमारे लिए जूस ले कर आना, मत बूलना, समझी, मेगा चुपचाप वहाँ से चली जाती है, वक्त गुजरता है, अब पांचों को पांच से छे महीने बीट जाते हैं, एक शाम सुश्मा अपनी तीनों बहूं के कितनी सारी थैलिया, पूरा बाजार ही खरीद कर ले आई हैं क्या, मेरा बस चले तो मैं अपनी तीनों बहूं के लिए पूरा बाजार भी खरीद लूँ, इनमें तुम तीनों के खाने पीने के लिए फाल फूरूट है, और काजू बादाम और मेवे मखाने हैं, और ये केस जैसे जैसे महीने बढ़ रही है शरीर में बड़ी कमजूरी आ रही है ये काजू बादाम प्रीबंड में नहीं है जो मैं तुम दोनों काली कलूटियों को दे दू हमारे जमाने में औरते रूखी सूखी रोटी खाकर भी हट्ट्य खट्य बच्चे पैदा करती थी दाल इने का कोई इंतजाम नहीं मिलता साथ ही वो बेचारी बहुएं सारा दिन सुबह से रात तक एक पैर पर नाचती रहती है माजी चाय तम दोनों को कितनी बार कहा है ना दूद में तेज पत्ती डाला करो मेरी तीनों बहुँओं का ये पहला बच्चा है उन्हें ताकत की ज सुश्मा मेगा को चड़ाते हुए तीनों गोरी प्रेगनेंट बहुँओं से बूचती है बताओ मेरी प्यारी गोरी बहुँओं तुम्हें क्या खाने का मन है सासुमा मुझे कोफ्ते और रोठी खाना है और मुझे कड़ी चावल खाना है मामी जी मुझे तो अंडा कड़ और पुलाओ खाने हैं अंडे का नाम सुनते ही मेगा का जी मचलाने लगता है मा जी ऐसी हालत में मुझसे और अर्पिता दिदी से अंडा कड़ी नहीं बनेगा उससे दुरगंध आती है सुना अपने सासु मा ये मेरा पहला बच्चा है और मुझे मेरे मन पसंद का खाना भी नहीं मिल सकता ये कहते कहते तारा जूट मूट के रोने लगती है जिस पर सुश्मा भड़क कर कहती है सुश्मा जबरदस्ती दोनों पर अपनी जिद थोब देती है अंडा कड़ी बनाते हुए अर्पिता मेगा को बहुत उल्टिया होती है और दोनों की तब्यद बिगर चाती है मगर सुश्मा को उसे रत्ती भर भी फर्क नहीं पड़ता समय बीतता है अब सुश्मा की सभी बहुं को साथ से आठ महीने हो जाते हैं तब ही एक दिन सुश्मा की